तो मिल रहे हैं एक और नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाएँगे बहुत ही tasty और हेल्दी सब्जी से भरा हुआ एक हेल्दी सा स्नैक्स। तो नमस्ते दोस्तों, VS Kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा प्लीज। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पे हमने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज पतला लंबा, और आलू को कद्दूकस कर लिया है, गाजर, पत्ता गोभी, दो ब्रेड और आधा कप बेसन। इससे बनाएँगे हम ये हेल्दी सा स्नैक्स। तो चलिए इसे मिलाने की तैयारी करते हैं। हमने पत्ता गोभी को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, पहले धो लिया है। यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ गाजर ली है और एक आलू और एक बड़े वाला प्याज। इन सारी सब्जियों को हमने एक बाउल में डाल लिया। आप चाहे तो इसमें और भी सब्जी ऐड कर सकते हैं। तो हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और यहाँ पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप बेसन जो हमने लिया था। अगर आप सब्जियाँ कम ज़्यादा ले रहे हैं तो बेसन उस हिसाब से एडजस्ट कर ले। तो यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे नमक एक चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच लिया चाट मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला और ये थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए, बहुत ही बढ़िया सा कलर आएगा। तो अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यही मसाले जाएँगे। आप चाहे तो इसमें और भी सब्जी ऐड कर सकते हैं जो आपको अच्छी लगे। तो लीजिए, हमने इसको पूरी अच्छी तरह से इस तरह मसल मसल के मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से कहीं भी कम ज़्यादा ना रहे मसाला। तो यहाँ पे हमने लिया है दो ब्रेड, उनको मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है। आप चाहे तो ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं या ऐसे तोड़ के भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो ब्रेड का चूरा लिया था, वो इसमें डाल दिया है। इससे क्या होगा कि हमारा जो स्नैक्स है बहुत ही crispy सा और tasty सा बन के रेडी होगा। तो लीजिए, अच्छे से मिल गया है। तो बाइंडिंग के लिए हमने दो चीज़ डाली। देखिए जब इस तरह से बन जाए तो हमारा बिल्कुल अच्छे से ये मिक्सर रेडी है। तो हाथों को हम कर लेंगे ग्रीस ऑयल से। आप चाहे तो इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। हमने ज़्यादा बेसन नहीं डालना है, इससे ज़्यादा कि सारी सब्जियाँ जो है हमारी बेसन के अंदर ही छिप जाएँ। बस बाइंडिंग के लिए डालेंगे। तो देखिए मैं इस तरह कबाब की तरह इनको रेडी कर रही हूँ। इस शेप में जैसे टिक्की बनाते हैं, आप चाहे बॉल शेप में रेडी कर ले, किसी भी तरह करें। तो मैंने ये सारे रेडी कर लिए हैं, बिल्कुल आसानी से हो जाते हैं। तो यहाँ पे तेल हमने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा यहाँ पे तेज गर्म होना चाहिए, फिर हम इसको मीडियम कर लेंगे जब हम इसके अंदर ये स्नैक्स डालेंगे। तो एक बार में उतने ही डालें जितने आराम से फ्राई हो सके। तो एक एक करके हमने इसके अंदर डाल दिए हैं और एकदम डालते ही इनको ना पलटे, थोड़ी देर इन्हें सेट होने दें, एक से आधा मिनट। उसके बाद आप इनकी साइड चेंज कर दें और मीडियम फ्लेम पे ही हम इन्हें फ्राई करेंगे ताकि अंदर से भी अच्छे से सिक जाए, अंदर से कच्चा ना रहे।
तो इन्हें इस तरह से पलट पलट के हम सेक लेंगे, फ्राई कर लेंगे। यकीन मानिए बहुत ही tasty और Healthy स्नैक्स बनेगा। और सब्जियां तो हमने इसमें बहुत सारी ऐड की हैं, आप चाहे तो और भी ऐड कर सकते हैं। इससे बहुत ही Healthy भी हो गया है और tasty भी हो गया है। तो लीजिए देखिए इस तरह से ये बिल्कुल सेक के रेडी है, फ्राई हो गया है। अब हम इनको इस तरह साइड में लगा लगा के निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो बाहर निकल जाए। कितना झटपट बन जाता है। इसी तरह से हम बाकी के रेडी कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, प्लीज़ अगर रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए तो भी चैनल को subscribe कर दे प्लीज़। तो लीजिए इसी तरह से हम पलट पलट के इनको भी फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो बच्चों को स्नैक्स में दे सकते हैं, लंच बॉक्स में दे सकते हैं और breakfast में बना सकते हैं। तो लीजिए हमारा Healthy tasty crispy snacks बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। तो आप चाहे ऐसे भी खा सकते हैं, क्योंकि इसके साथ किसी चटनी या सॉस की भी ज़रूरत नहीं है। पर मैं इसे सर्व कर रही हूँ ग्रीन चटनी और टोमेटो केचप के साथ। कितना बढ़िया दिख रहा है और कितना tasty बना है ये तो बना के ही पता चलेगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe कर दीजिएगा और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मैं और नई नई रेसिपी लेके आपके साथ शेयर कर सकूँ। तो कल फिर मिलेंगे किसी और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।